नोएडा में जिन जगहों पर सैनिटाइजेशन हो रहा है, उसके बाद वहां से संक्रमित मरीज निकले हैं, उन जगहों पर दोबारा सैनिटाइज उन जगहों को किया जाएगा। तो हमारे संवाददाता ने फायर ऑफिसर अरुण कुमार सिंह से पूरे मामले की जानकारी ली कि वहां पर किस तरह से इलाकों को सैनिटाइज किया जा रहा है।
यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की फायर सर्विसेज को हरी झंडी के बाद अब सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। हम खड़े चौदह ए एसपी ऑफिस नोएडा का है, जहां पे सैनिटाइजेशन जो है वो लगातार चल रहा है। यहाँ पे देखा जा सकता है कि किस तरह से सब पूरी जगह को सैनिटाइज किया जा रहा है। फायर की गाड़ी जो है वो यहाँ पे साथ में चल रही है, जिससे बड़े पैमाने पे सैनिटाइज किया जा सके और तमाम लोग जो हैं वो यहाँ पे सैनिटाइजेशन के लिए है। और ख़ास तौर पे ऐसे में जबकि नोएडा को, गौतम बुद्ध नगर को कंप्लीटली lockdown किया गया है, ऐसे में सुरक्षा बहुत ज़रूरी है। और वही क्रम यहाँ पे दिख रहा है कि लगातार अब बड़ी मशीनों के द्वारा यहाँ पे सैनिटाइजेशन हो रहा है और कई ऐसी बिल्डिंग्स हैं जिन्हें चिन्हित किया गया है, एक एक करके हर जगह का सैनिटाइजेशन यहाँ पे होगा। और यहाँ पे जो हम ये शुरुआत दिखा रहे हैं, ये पुराना एसपी ऑफिस है, खासतौर पर चौदह ए सेक्टर नोएडा की बात करें यहाँ पे। और ये फायर के अधिकारी हमारे साथ अरुण कुमार सिंह जी हैं, इनसे भी जानेंगे। सर, किस तरह के आज सुबह मुख्यमंत्री ने खुद फायर वालों को दिशा निर्देश दिए, किस तरह के निर्देश आप लोगों के पास आए हैं?
ये हम फायर की गाड़ियों के माध्यम से पूरे शहर को और बल्कि पूरे जनपद को सैनिटाइज करने का कार्य कर रहे हैं और स्पेशली जहां पर पॉजिटिव केसेस मिले हैं उन स्थानों को हम सबसे पहले कवर कर रहे हैं और उसके बाद ये पॉजिटिव केसेस वाले व्यक्ति जहां जहां गए हैं हम उन स्थानों को भी चिन्हित कर रहे हैं और उन स्थानों को भी सैनिटाइज करने का काम कर रहे हैं।
सर, एक और चीज है, क्योंकि नोएडा काफी बड़ा है और यहाँ पे कितनी गाड़ियां लगाई हैं, कितने लोग हैं इस काम में लगे हुए हैं?
पूरे जनपद में हमने तीन गाड़ियां लगाई हैं और उन तीन गाड़ियों से प्रतिदिन हम विभिन्न स्थानों पर सैनिटाइज करने का काम कर रहे हैं और अब तक सौ से अधिक स्थानों पर ये एक अप्रैल से हम ये कार्य शुरू कर चुके हैं और अब तक सौ से अधिक स्थानों को हमने सैनिटाइज किया।
तो यहाँ पे साफ तौर पर देखा जा सकता है किस तरह रेड अलर्ट पे है नोएडा के अधिकारी, और चाहे फायर सर्विसेज की बात की जाए, लगातार अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। तमाम जगह हैं जहां पहले ही सैनिटाइज हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद जहां से तमाम केस निकल के बाहर आए हैं, वहां एक बार फिर सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया को अंजाम दिया जाएगा।